सबसे पहले दोस्तो मैं आपको बताता हूँ कि वो कौनसी एक गलती है यानि कि कौनसी वो एक मिश्टेक है जिसको आप अगर अपने जिन्दगी में करते हो तो आप जिस अवरत को पटाना चाहते हो तो वो अवरत आपसे कभी भी नहीं पटेगी जिहां दोस्तो मैं भगवा कि भई तुज ज्यादा लेक्चर मत दे तुझे जो बताना है वो जल्दी से जल्दी बता हा दोस्तो वो कौनसी एक जो मिश्टेक है की you always try to hear thinking is wrong जी हां दोस्तो क्या बहुला मैंने यू always try to hear thinking is always wrong इसका दोस्तो हिंदी में जो मतलब है वो क्या है कि आप अगर हमेशा उसक thinking को गलत साबित करते हो तो आप अगर इस गलती को करते हो तो आपसे वो उरत कभी भी नहीं पटेगी तो अभी आप मुझको बोलोगे कि भाई तू थोड़ा सा example के साथ बता तो इसका अगर मैं आपको example थेना चाहूंगा तो इसका best example ऐसा होगा कि आपके जिन्दगी में ऐसी कोई स्तिती आती है जिस स्तिती में आपको दो ऑप्षन में से कोई एक ऑप्षन चुस करना है for example ऑप्षन ए या फिर ऑप्षन बी और आप अगर उससे पूछते हो कि तुम्हें क्या लगता है ऑप्षन ए चुस करू कि ऑप्षन बी चुस करू और जब आप उससे पूछते हो तब वो आपको ऐसा बोलती है कि हेरे हिसाब से तुम उप्षन फेस्ट चुस कर तो आप अगर उसको ऐसा कहते हो कि तु जो बता रही है वो एकदम गलत है तुमारे विचार करने की शमता एकदम घटिया है और ने कि उसको हमेशा आप अगर घलत साबित करते हो तो आप भी इस गलती को करते हो तो वो अवरत आपसे कभी भी नहीं पटेगी क्योंकि अवरतों को ऐसा बिलकुल भी पसंद नहीं आता कि उनके विचार करने की शमता को कोई पूरुष हमेशा रॉंग साबित करे तो आप इस गलती को कभी भी मत करो क्योंकि आप अगर इसको करोगे तो आप जिस अवरत को पटाना चाते हो वो अवरत आपसे कभी भी नहीं पटेगी तोस्तों बस आज की इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद